Hello everyone, this is Palak Malviya and welcome back to my channel. kaise hain aap log friends? aaj इस video में मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ simple makeup on saree. आप साड़ी पे किस तरीके से सिंपल एंड क्विक सा मेकअप कर सकते हैं वो मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो स्टार्ट करते हैं हमारा मेकअप। सबसे पहले हम हमारी फेस की टोनिंग करेंगे। टोनिंग के लिए यहाँ पर मैं अल्प्स गुडनेस का तुलसी टोनर यूज़ कर रही हूँ। काफ़ी अच्छा टोनर है, आपके पोर्स को श्रिंक आउट करता है। तो टोनर आप अपनी स्किन के अकॉर्डिंग यूज़ कर लीजिए। और विंटर्स का टाइम है तो यहाँ पर मैं सीरम भी अप्लाई कर रही हूँ। ये सीरम है गुड वाइब्स का रोज़ सीरम, बहुत अच्छा सीरम है और स्पेशली ड्राई स्किन वालों के लिए तो बहुत अच्छा सीरम है। आपकी स्किन पे इंस्टेंट सा ग्लो लेके आता है, स्किन को हाइड्रेट और मॉइस्चराइज रखता है बिल्कुल अच्छे से। उसके बाद फिर अपने स्किन के अकॉर्डिंग मॉइस्चराइजर लगा लीजिए। यहाँ मैं मॉइस्चराइजर लगा रही हूँ अपने स्किन के अकॉर्डिंग। मेरी स्किन काफ़ी ड्राई है तो मैं यहाँ पर उसके अकॉर्डिंग अच्छे से अपनी स्किन को हाइड्रेट मॉइस्चराइज कर रही हूँ। मॉइस्चराइज़र लगाने के बाद में और थोड़ी देर में वेट करूँगी और दो से पाँच मिनट के बाद में फिर मैं अपने फेस पे प्राइमर लगाऊंगी। प्राइमर लगाने से पहले यहाँ पर मैं लिप्स को भी अच्छे से हाइड्रेट कर रही हूँ और इसके लिए यहाँ पर मैंने लिप बाम यूज़ किया है। अब मैं अपने फेस पे प्राइमर अप्लाई कर रही हूँ। थोड़ा सा प्राइमर लेके, ये जेल बेस्ड प्राइमर है, अच्छे से जहाँ पर भी ओपन पोर्स का प्रॉब्लम है वहाँ अप्लाई करूँगी और फिर पूरे फेस पे इसे इवनली स्प्रेड कर लूँगी। इससे आपके ये पोर्स को ब्लर आउट कर देता है और आपका जो फाउंडेशन है वो ब्लैक नहीं पड़ेगा। तो इस तरीके से आप स्किन केयर ज़रूर करें जब भी आप कोई भी मेकअप करें, चाहे आप बिल्कुल हल्का फुल्का मेकअप क्यों ना करें। एंड अभी मेरे, मेरे फेस पे थोड़े से स्पॉट हो गए पिंपल्स के, तो यहाँ पर मैं ग्रीन कंसीलर लगा रही हूँ क्योंकि ये जो स्पॉट है वो रेड स्पॉट है थोड़े, तो ये मेरे स्पॉट्स को हाइड करेगा। ये बिल्कुल ऑप्शनल स्टेप है, अगर आपके फेस पे नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। और उसे ब्लेंड करने के बाद यहाँ पर मैं ले रही हूँ मेबलिन का super stay twenty four hours long foundation. बहुत अच्छा फाउंडेशन है, हाई कवरेज फाउंडेशन देता है। आप इसकी जगह पर कोई भी बीबी क्रीम, सीसी क्रीम या जो भी आपका फेवरेट फाउंडेशन हो वो यूज़ कर सकते हैं। मैं एक फंक्शन में जा रही थी इसलिए मुझे थोड़ा सा फाउंडेशन, हैवी फाउंडेशन लगाना था इसलिए मैंने ये लगाया है। आप चाहे तो नॉर्मल आपका जो भी फाउंडेशन आपके पास है वो लगा सकते हैं। देन फिर यहाँ मैं बफिंग ब्रश की हेल्प से इसे अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। आप ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से भी ब्लेंड कर सकते हैं। काफ़ी अच्छे से आप ब्लेंड कीजिए, ब्लेंडिंग में बहुत अच्छे से टाइम दीजिएगा ताकि आपका फाउंडेशन बिल्कुल भी केकी ना दिखे। तो बिल्कुल आराम से मैं इसे डैप करते हुए पूरे अपने फेस पे, नेक पे अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। ईयर्स पे भी आप ध्यान रखिएगा, जब भी फाउंडेशन लगाए तो ईयर्स भी कवर करें। तो इस तरीके से मैं पूरे फेस के अच्छे से ब्लेंडिंग कर लूँगी और इवनली से लगा लूँगी। और फिर बिल्कुल हल्का सा मैंने यहाँ लूज़ पाउडर लिया है, ये ब्लू हेवन का लूज़ पाउडर है। और फिर बिल्कुल सेट कर लूँगी अपने फेस को बहुत लाइट लूज पाउडर मैं अप्लाई कर रही हूँ, बिल्कुल भी मैं हैवी यहाँ अप्लाई नहीं कर रही क्योंकि विंटर्स का टाइम है। तो बहुत ही लाइट मैंने यहाँ पाउडर यूज़ किया है ताकि कोई भी क्रीज लाइन ना दिखे फेस पे, मतलब केक ही ना दिखे फाउंडेशन, इसलिए बिल्कुल हल्का सा सेट किया है। देन फिर आईब्रो सेट कर रही हूँ, यहाँ पर मैं जेल से आईब्रो अपनी सेट कर रही हूँ। आईब्रो जेल है ये, जेल लाइनर से सेट कर रही हूँ, ये ब्राउन कलर में है। तो आईब्रो ब्रश की हेल्प से मैं अच्छे से अपनी आईब्रोज को सेट कर रही हूँ। आप चाहे तो पेंसिल का भी यूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद में फिर मैं आईब्रो ब्रश की हेल्प से इसे अच्छे से कोम कर लूँगी ताकि जितना भी एक्स्ट्रा प्रोडक्ट लगा हो आईब्रो पे वो अच्छे से डिस्ट्रीब्यूट हो जाए। और उसके बाद मैं आईज पे कोई भी मेकअप नहीं कर रही, सिंपली एक आप देख सकते हैं बेज कलर का बहुत बिल्कुल स्किन टोन कलर का ये आई शेडो है। इसे अपनी क्रीज पे सिर्फ खाली बहुत हल्का लगा रही हूँ मैं। आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं आई शेडो वाली स्टेप को, बिकॉज हम लोग बहुत ही सिंपल मेकअप कर रहे हैं। और ये फिर मैं एक शिमरी गोल्डन भी नहीं सिल्वर भी नहीं है, शैम्पेन कलर, उसे भी फिंगर्स की हेल्प से मैं अपनी लिड पे अप्लाई कर रही हूँ। तो आप लोग देख सकते हैं बहुत लाइट आई मेकअप दिख, मतलब बहुत ही नेचुरल आई मेकअप दिखेगा, बिल्कुल भी हैवी नहीं दिखेगा। तो बिकॉज हम लोग ये डे का मेकअप, लाइट मेकअप और बहुत ही सिंपल मेकअप कर रहे हैं जो कि हम साड़ी पे कर रहे हैं, तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। उसके बाद फिर लाइनर के लिए यहाँ पर मैं लाइनर ब्रश की हेल्प से आ, मालियो का ये जेल लाइनर है उसे मैं अप्लाई कर रही हूँ। आप चाहें तो लिक्विड लाइनर और पेन लाइनर भी यहाँ यूज़ कर सकते हैं। बहुत अच्छा ये जेल लाइनर है, बहुत लॉन्ग लॉन्ग लास्टिंग रखता है और स्मच प्रूफ है, वाटर प्रूफ है। उसके बाद में फिर मैं काजल के लिए यहाँ स्ट्रीक वर्की का I love you kajal apply कर रही हूँ। काजल भी बहुत अच्छा स्मच प्रूफ है एंड वाटर रेजिस्टेंस है। और अपनी लोअर वाटर लाइन पे और अपर वाटर लाइन पे इसे अच्छे से मैं अप्लाई कर लूँगी। तो दोनों आइज में मैंने अच्छे से इसे अप्लाई कर लिया है। और अब मैं यहाँ अपने लिप्स पे एक न्यूड सा शेड है इसकी लिप लाइन बना रही हूँ और फिर इसी से अपने लिप्स को भी फिल कर लूँगी। इससे क्या होता है कि आपकी लिपस्टिक जो वो लॉन्ग लास्टिंग रहती है। तो इस तरीके से ये मैंने पूरे लिप्स आप देख सकते हैं इसे फिल कर लिए हैं, अच्छा सा शेप दे दिया है। देन फिर यहाँ पर हम इसके बाद अब लिपस्टिक अप्लाई करेंगे। लिपस्टिक के लिए यहाँ पर मैं मियॉन की लिपस्टिक यूज़ कर रही हूँ। और सभी प्रोडक्ट का लिंक मैं आपको अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप चाहे तो वहाँ से परचेस कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से जाके।
तो इस तरीके से पूरे अच्छे से लिप्स पे मैंने लिपस्टिक अप्लाई कर ली है। ये सेमी मैट लिपस्टिक है, क्रीमी बेस्ड पे है। और उसके बाद मस्कारा लगा रही हूँ। तो बहुत लाइट कोट लगा रही हूँ क्योंकि मेकअप मैंने लाइट किया है तो हैवी मस्कारा नहीं लगाऊंगी। तो अपर लैशेस पे और लोअर लैशेस पे मैं मस्कारा अप्लाई कर रही हूँ। तरीके से आप मस्कारा अप्लाई कर लीजिए। देन फिर मैं बहुत लाइट सा ब्लश अप्लाई कर रही हूँ, बहुत लाइट सा, ताकि हल्का सा एक नेचुरल पिंकिश आपका चिक्स दिखे। बहुत नेचुरल आप देख सकते हैं, बिल्कुल भी हैवी नहीं लग रहा है ये। और फिर यहाँ पर मैं सेम मैच के इयररिंग्स अपने साड़ी की यहाँ पर पहन रही हूँ। आप अपने ड्रेस के अकॉर्डिंग कोई भी ज्वेलरी यहाँ पहन सकते हैं। और फिर साड़ी हमने पहनी है तो एक सिंपल सी डायमंड का मैंने यहाँ पर स्टोन वाली बिंदी लगा ली है। And this is my final look. I hope कि आपको पसंद आए। तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching, bye bye.